श्री राम मंदिर अयोधा में होने वाले उत्सव को लेकर लोगों में भारी उत्सा है और लगातार लोग जो है इसे कारेकर में अपनी आहूती डालते वे नदर आ रहे इसे पूर्ण यग में अपनी आहूती डालते वे नदर आ रहे फिराल कैथल में हूँ और कैथल को एक बड़ी जिन्मेवारी मिली है आयोध्य में बंडारे लगाने की तो उसी को लेकर आज पहुंचे है राइस मिलर एशुशेशन के परधान बिटु चावडा जी उनसे जानेंगे किस तरह का सहयोग फिलाल राइस मिलर एशुशेशन जो है वो करने जा रही है और किस तरह का सह पूरा इसका बीडा उठाया हुआ है और यह बहुत बड़ी जिम्मेवारी है यह जितना समय निकाल रहे हैं, इतना समय कोई नहीं निकाल पाता है, हर एक बंदा जिसकी जितनी जो क्षमता होती है, शरीरिक दान उसमें जो हमारा है, वो भी दान होता है, और धन का दान भी है, और जो हम समय लगाते हैं, वो भी दान है, तो मैं इनके कारिये की सरहाना करत कि इन्हों इतना बड़ा बीड़ा उठाया है और इन में पूरे कैथल को एक-एक साथी को इनके साथ होकर चलना चाहिए उसमें जैसे मेरे साथ भवी पिछले दिनों में बात हुई थी हफता दस दिन हो गए हैं तो मेरे को यहां बुलाया तो जब बुलाया तो मैंने अपने आपको बड़ा खुशकिस्मत समझा हैं पहले भी आए और जैसे इन्हों ने कहा कि प्रदान जी ये बहुत बड़ा एक कारिया करने जा रहे हैं लगबग इसमें 25 कवंटल चावल हर रोज का लगए तो लगबग वो जो हजार था अब वो हजार का 12-1500 के करीब लगेगा 12- 1500 कवंटल तो वहां से अपने खुझ से शुरुआत करते हैं मैंने का जी 50 कवंटल चावल हम मैं बोला 50 ता पहले लेकिन उसको 50 कवंटल चावल तो मैं अपनी तरब से दूंगा और पूरे हरियाना की ओर से हम इसमें जितना भी चावल लगेगा चाए उसमें 1000 कवंटल लग चावल का एक-एक दाना हरियाना परदेश के राइस मिलर की ओर से जाएगा इसमें वो ये पुवित्तर यग है इसमें हरियाना का एक-एक राइस मिलर अपनी आहूती डालके उसमें पुन्य का भागी बनेगा मैं यही कहना चाहता हूँ कि हम सब प्रभू श्री राम के वंश्यज है अगर देखा जाए और हरियाना के अंदर जैसे केथल को यह सोभागय प्राप्त हुआ है तो कैथल ही नहीं पूरे हरियाना के राइस मिलर या पूरे हरियाना प्रदेश के एक-एक जन को इसमें स्वयम आकर इस यग में अपनी अहुती डालनी चाहिए मैं पहले भी जैसा मैं कह चुका हूँ कि एक होती है शरीर की शुद्धी जो शनान के माध्यम से होती है एक होती है हमारे मन और आत्मा की शुद्धी जो हम प्रभू का नाम लेगे प्रभू शरीराम के नाम से होती है आत्मा की शुद्धी और एक है हमारे धन की शुद्धी धन की शुद्धी दान से होती है ज़िए ज़िए धन बड़े त्यों आपका दान बढ़ना चाहिए और उसमें दान ये नहीं है कि आप दान कर रहे हो आप अपने आपको सोभाग्याशाली समझो कि आपसे कोई दान मांगने के लिए आया है या लेने के लिए आया है लेने वाला जादा बड़ा मैं संस्ता उतना बड़ा नहीं। कहीं चीज़ों की ववस्ता है उसके लिए जैसे पहले भी पता आपको बस अड़ा जो है वहाँ का एक बहुत बड़ा जगा है वो मिली है और इन चीज़ों का भी उन्होंने हमें आश्वस्त किया कि ये भी सभी चीज़ें चाहे वो गैस है चाहे रस्त है हमें कंट्रोल करता है आने जाने तो वो भी उन्होंने काया कि क्योंकि ये एक पुन्य का कारिया है तो उसमें भी हमें वो रात मिलेगी वहां से और अगली मिटिंग उन्होंने काया कि हम आपकी माननी है ग्रह मंत्री जो हमारे हैं अमित शाह जी उनसे मिटिंग करवाएंगे वो भी आके हमारे पास जल्द ही मैसेज आ जाएगा तो उस मिटिंग में जाकर जो भी हमारे जहन में जो आती रहेंगी बाते हैं, कि हाँ ये हमारी यहां इस तरीके की हमें और अगर मिल जाए तो हम इसको और बैतर कर सकते हैं, हम चाहते हैं कि कैथल का बंडारा लगे, लेकिन वो बंड बहुत अच्छे उससे बनेगा एक एक जन उसमें सहयोगी बनेगा आपके माध्यम से भी मैं कहना चाहता हूं लोगों को प्रेरित भी करना चाहता हूं कि लोग आए बढ़ चड़कर इसमें भाग ले बहुत बढ़ा एलान आज राइस्पिल एशुशेशन के जो परदहान है इस संसा के प्रदहान है महिंदर सैनी और प्राम जी उससे जानेंगे क्या कुछ कहना चाहिए मैं सभी राइस्पिल वालों से प्रासना करता हूं कि जैसे प्रदान जी ने लांच किया है इनका पूरी शुरूप से सभी सेलर वाले इसका सियोग करेंगे और खुल बढ़ च राष्ट एदख जैपी नटा से बात चीद हुई है क्या मांगे रखी है उनके सामने उन्होंने क्या शुवासन यह मांगे जो रखी नी बता दीने और जैसके बाद में जो मांगे रखी है अमारी ट्रगवालों को आने जाने कि कोई भी आपको रस्ते ने कोई भी तंगी सबसे पहले आप लोगों के माद्यम से मैं तमाम हर्यानावासियों को यह अपील करता हूगी करता हूगि और भी सबसे कलगों के मैं चलिएंग में डालने के गार्ट किया है विल्कुल अगर आप भी चाहते हैं इस पुन कारिये में भाग लेना हिस्सा देना योगदान करना तो आप कैथल के पारक रोड पार्यले में आकर आप योगदान कर सकते हैं और आपकी योगदान से ही इस पंडारे को सफल किया जाएगा लेकिन कल जिस तरह जेपी नड़ा ज्वारा बातचीत की गई और कैथल के लोगों के पीट सबसे भाई के कैथल के लोगों के